नमस्कार मित्रों, कैसे हैं? आइए, गर्भवती महिला का भोजन व्यवस्था चल रही थी तो उसमें आगे फिर मिलते हैं हम। निम्न आय वर्ग की अधिक कामकाजी महिलाओं की जो मेहनत मजदूरी करती हैं, उनका भोजन कैसा होना चाहिए? मित्रों, कैसा होना चाहिए ये हमने बता दिया, क्या होना चाहिए ये बता दिया, लेकिन इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है जानने के लिए, ताकि हमें अपनी आय की व्यवस्था में ही स्वस्थ और पूर्ण पोषण देने वाला भोजन मिल जाए। तो देखिए, प्रातः छह बजे जो कामकाजी महिलाएँ हैं उनका एक बार ही सब कुछ होता है, नाश्ता पानी, चाय। तो चाय के साथ दाल की भरवा रोटी ले लेंगे और चटनी के साथ ले लेंगे, ये आसानी से उपलब्ध हो जाती है। दोपहर के भोजन में एक से दो बजे के बीच में पालक वाली दाल, चावल, रोटी, प्याज, हरी मिर्च, गुड़, लाई का लड्डू यदि उपलब्ध हो तो कोई सब्जी भी बना सकते हैं साथ में। शाम को चार बजे क्या लेंगे हम? गुड़ डालकर मट्ठा ले लेंगे, भुने हुए चने या उबले हुए चने जिसकी चाट बनाकर लेते हैं वो भी खा सकते हैं। मौसम का कोई भी फल और चूड़ा भी बनाकर ले सकते हैं। अब है मित्रों रात्रि का भोजन, इसमें क्या लेंगे? मिले जुले अनाज वाली रोटी, नवान्न भी हो सकता है, दो अनाजों को भी मिला सकते हैं, बहुत पोषण देती है ये। रसेदार सब्जी होगी, मौसमी सलाद होगा, मौसम में जो भी गाजर, मूली, ककड़ी जो भी कुछ मिलता है जो आसानी से उपलब्ध हो जाए, और गुड़ की एक चक्की ले लेंगे। यदि आपके बजट में दूध आ जाता है तो दूध अवश्य लें, अन्यथा ये भोजन आपको पूर्ण आहार देगा, आपको भी और आपके बच्चे को भी पूर्ण स्वस्थ और पोषण प्रदान करेगा। मित्रों, यदि आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।